Hey guys, I welcome you all to GS and Law. 26 October के Polity News Analysis में आपका स्वागत है। ये वीडियो एडवोकेट्स और Law स्टूडेंट्स के अलावा यूपीएससी, पीएससी, जुडिशरी या फिर किसी अन्य एग्जाम की तैयारी करने वाले लोगों के लिए है। बात करें आज के टॉपिक्स की तो सबसे पहले Polity Issues में हम जानेंगे कि गवर्नमेंट ने चुनाव में खर्च होने वाले पैसे की लिमिट क्यों बढ़ाई है। Case Laws में हम देखेंगे कि जो पंजाब और आसपास के क्षेत्रों में Stubble Burning होती है उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने कौन सी कमेटी बनाई है। और लास्टली गवर्नेंस ट्रैकर में हम देखेंगे IFSCA को, ये क्या है और इससे जुड़े हुए मुद्दे क्या हैं, इनको समझने की हम कोशिश करेंगे। हाल ही में Law मिनिस्ट्री ने चुनाव में खर्च होने वाले पैसे की जो लिमिट है उसको 10% से बढ़ा दिया है in the case of assembly elections, यानी कि विधानसभा और लोकसभा। इस चेंज को लाने के लिए सरकार ने कंडक्ट ऑफ इलेक्शन रूल्स 1961 में चेंजेस किए हैं। पिछली बार इस एक्सपेंडिचर ceiling को 2014 में बढ़ाया गया था, just before the Lok Sabha elections. अब देखिए, ये लिमिट इसलिए बढ़ाई गई है ताकि इलेक्शन कमीशन के द्वारा जो गाइडलाइंस जारी की गई हैं in regards to Covid nineteen pandemic, उसको इंप्लीमेंट करने के लिए पॉलिटिकल पार्टीज रिसोर्सेज अपने एलोकेट कर सकें। फॉर एग्जाम्पल, अब अगर कोई भी पार्टी कोई पब्लिक मीटिंग करती है तो उसको एडिशनली सैनिटाइजर्स और अदर प्रिवेंटिव मेजर्स पे खर्चा करना पड़ेगा। Same is the case with booth agents, जो कि हर पार्टी की तरफ से पोलिंग स्टेशंस पे मौजूद होते हैं। बात यह भी है कि ये कोविड नाइनटीन हेल्थ प्रोटोकॉल्स का हिस्सा हैं और इसके लिए पॉलिटिकल पार्टीज को खुद ही पैसे खर्च करने पड़ते हैं। अब अभी तक सारे स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज को दो कैटेगरीज में बांटा गया था। एक कैटेगरी के ऊपर 70 लाख रुपए की ceiling थी, जबकि दूसरी कैटेगरी के ऊपर 54 लाख की ceiling थी। इनको बढ़ा के 77 लाख और 59.4 लाख कर दिया गया है। इसके अलावा स्टेट और यूटीज के असेंबली इलेक्शंस में अभी तक 28 लाख रुपए खर्च किए जा सकते थे, लेकिन अब इस लिमिट को बढ़ा के 30.8 लाख कर दिया गया है। दूसरी तरफ जिन स्टेट्स में पहले लिमिट 20 लाख की थी, वहां पर अब ये लिमिट 22 लाख हो गई है। इसके अलावा कैंडिडेट्स को यह भी कहा गया है कि वो मैंडेटरीली अपने सारे अकाउंट्स को फाइल करें विद the election commission कि उन्होंने इलेक्शन में क्या-क्या खर्चे किए हैं। अच्छा, यहाँ पर एक चीज और बता दें आपको कि अगर आपके द्वारा प्रोवाइड किए गए अकाउंट्स इनकरेक्ट होते हैं तो आपके ऊपर 3 साल तक का डिस्क्वालिफिकेशन इंपोज किया जा सकता है। मतलब कि 3 साल तक आप इलेक्शन लड़ने से बार्ड हो जाएंगे। ऐसा section 10A of representation of peoples act में दिया गया है। सेक्शन 10A की हेडिंग ही है डिस्क्वालिफिकेशन।
for failure to lodge accounts of electoral expenses. तो आप इस प्रोविजन को याद रखिएगा। सवाल बनता है कि ऐसे मूव का ऑब्जेक्टिव क्या है? तो देखिए, सबसे पहले तो सरकार की कोशिश है कि एक लेवल प्लेइंग फील्ड बनाई जा सके और कोई भी कैंडिडेट सिर्फ इसलिए ना जीते क्योंकि वो रिच है, इसीलिए समय समय पर एक्सपेंसेस की ceiling को चेंज किया जाता है। अब देखिए, लॉ कमीशन की 255th report में इस इशू से डील किया गया था और ये कहा गया था कि जहां पर भी अनरेगुलेटेड या फिर अंडर रेगुलेटेड इलेक्शन फाइनेंसिंग की प्रॉब्लम है, वहां पर लॉबिंग की जा सकती है between big financial donors and political parties. एक तरीके से क्रॉनी कैपिटलिज्म को एड्रेस करने के लिए कहा गया था। इसका मतलब ये है कि डोनर्स जो कि जनरली बिजनेसमैन होते हैं, उनके और पॉलिटिकल कैंडिडेट्स के बीच में एक गठबंधन बन जाता है कि आप इलेक्शन की फाइनेंसिंग के लिए हमको मदद करिए और आगे चल के हम आपको अपने पद का फायदा देंगे। इसके अलावा कुछ और रिफॉर्म्स आने वाले समय में हम देख सकते हैं। सबसे पहले तो कंडक्ट ऑफ इलेक्शन रूल्स का रूल नंबर 90 जो कि इलेक्शन कैंपेन के एक्सपेंडिचर से रिलेटेड है, उसको भी अमेंड करने के लिए इलेक्शन कमीशन ने सरकार से कहा है। अब इसके लिए इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि आप एक ही बार में 50% की बढ़ोतरी कर दीजिए और या फिर अगर आपको सीट वाइज एक्सपेंडिचर को बढ़ाना है तो किसी भी कैंडिडेट के ऊपर जो ceiling लिमिट लगाई गई है उसको नंबर ऑफ कैंडिडेट से मल्टीप्लाई करके बढ़ा दीजिए। फॉर एग्जाम्पल, मान लीजिए एक कैंडिडेट के ऊपर 20 लाख रुपए की लिमिट है। अब इनकी पर्टिकुलर कॉन्स्टिट्यूएंसी में टोटल 5 कैंडिडेट्स हैं, तो यहाँ पर ceiling को बढ़ा के 1 करोड़ कर दिया जाए। अब देखिए, ऐसा इसलिए है क्योंकि डिफरेंट सीट्स पे डिफरेंट लेवल ऑफ कंपटीशन होता है और जहां पर भी ज्यादा कैंडिडेट्स होते हैं वहां पर पॉलिटिकल पार्टीज को ज्यादा पैसा खर्च करना पड़ता है। ऐसे में सभी के ऊपर सेम ceiling नहीं लगाई जा सकती। अब देखिए, जो प्राइम सीट्स होती हैं उनके ऊपर पॉलिटिकल पार्टीज काफी ज्यादा पैसा खर्च करती हैं। ऐसे में अनअकाउंटेड मनी काफी ज्यादा यूज होता है in the elections. Election commission का कहना है कि अगर हम ऑलरेडी ऐसी ceiling को सीट वाइज बढ़ा देंगे तो इलेक्शंस में ब्लैक मनी का इस्तेमाल कम होगा, क्योंकि जनरली होता यही है कि कैंडिडेट्स ceiling के ऊपर खर्च करना चाहते हैं, बट वो लोग ऐसा नहीं कर पाते। अब देखिए, सुप्रीम कोर्ट का एक जजमेंट आया था कंवर लाल गुप्ता वर्सेस अमरनाथ। इसमें ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने यह माना था कि मनी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है इन एनी इलेक्शन कैंपेन। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा था कि जो भी कैंडिडेट ज्यादा पैसे खर्च करता है वोटर्स उससे इन्फ्लुएंस हो जाते हैं। ऐसे में पैसा ही वोटर्स की चॉइस को कंट्रोल करने लगता है। अब देखिए, इस इशू के ऊपर काफ़ी सारी कमिटीज और कमीशंस बने हैं, जिसमें सबसे पहले है लॉ कमीशन ऑफ़ इंडिया की वन रिपोर्ट, जिसका नाम था reform of electoral laws. Election commission of India की 2004 की रिपोर्ट, जिसका नाम था प्रपोज्ड इलेक्टोरल रिफॉर्म्स। इसके अलावा गोस्वामी कमेटी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि 1990 में इलेक्शन रिफॉर्म्स को लेकर आई थी। इसके अलावा उन्नीस सौ तिरानबे की वोहरा कमेटी और इंद्रजीत गुप्ता की committee on state funding of elections 1998 में आई थी। 2001 में national commission to review the working of the constitution भी बना था। और लास्ट में यह भी ध्यान रखिएगा कि सेकेंड एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स कमीशन जो कि 2008 में आया था, उसमें भी इलेक्शन की फंडिंग के ऊपर बात की गई थी। तो देखिए, यहाँ पर आप इन सारे कमीशंस और कमिटीज के नामों को ज़रूर याद रखिएगा, क्योंकि ऐसा एक ना एक क्वेश्चन ज़रूर आता है। अब हाल ही में Aditya Dubey versus Union of India के केस में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस लोकुर की अध्यक्षता में एक वन मैन कमेटी का गठन किया है, जो कि पराली जलाने या फिर Stubble Burning के इशू में प्रिवेंटिव मेजर्स सजेस्ट करेगी। ये कमेटी पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश में जो Stubble Burning की जाती है किसानों के द्वारा, उस पर फोकस करेगी। यहाँ पर जस्टिस लोकुर की अध्यक्षता में ये कमेटी इसलिए बनाई गई है क्योंकि अपने कार्यकाल के दौरान इन्होंने काफ़ी सारे एनवायरमेंटल मैटर से डील किया था। अब देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने जो ये कमेटी बनाई है, इस पे सरकार ने अपना विरोध दर्ज करवाया था और सरकार की तरफ़ से additional solicitor general Aishwarya Bhati ने ये कहा कि जो एनवायरमेंटल पॉल्यूशन कंट्रोल अथॉरिटी है, वो ऑलरेडी इस मैटर को देख रही है और जो भी कंसर्न्ड स्टेट्स हैं, उनसे बात चल रही है। इसी के बेसिस पर इन्होंने कहा कि ऐसी कमेटी के अपॉइंटमेंट की कोई भी ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा एएसजी ने यह भी कहा कि कोई भी ऑर्डर पास करने से पहले ईपीसीए को सुनने का मौका मिलना चाहिए। इन सारे आर्गुमेंट्स पे सुप्रीम कोर्ट ने क्लैरिफाई किया कि ये कमेटी ईपीसीए के जो भी कार्य हैं, उसमें हस्तक्षेप नहीं करेगी और ये सिर्फ़ दिल्ली एनसीआर में एयर क्वालिटी को और खराब होने से प्रिवेंट करने के लिए है। कोर्ट ने यह भी कहा कि ईपीसीए इस कमेटी को असिस्टेंस प्रोवाइड करेगी, बट इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि ईपीसीए की पावर्स को डाइल्यूट कर दिया गया है। कमेटी के ऑब्जेक्टिव को बताते हुए कोर्ट ने कहा कि ये कमेटी सिर्फ़ अथॉरिटीज की एक्टिविटीज़ को कोऑर्डिनेट करेगी ताकि पराली जलाने के प्रॉब्लम को रिजॉल्व किया जा सके और जो डिफरेंट अथॉरिटीज स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा बनाई गई हैं, वो अपने कार्य वैसे ही करेंगी जैसे कि पहले कर रही थीं।
हाल ही में International Financial Services Centres Authority news में थी, क्योंकि उन्होंने फिनटेक सॉल्यूशंस को, या फिर हम कहें कि फाइनेंस क्षेत्र में जो भी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होता है, उसके ऊपर एक रेगुलेटरी सैंडबॉक्स फ्रेमवर्क सजेस्ट किया है। इसके तहत जो वेरियस एंटिटीज हैं working in the capital market, banking या फिर इंश्योरेंस, उनको फैसिलिटीज प्रोवाइड की जाएंगी for experimenting their financial technology solutions. मतलब एक तरीके से एक एनवायरनमेंट प्रोवाइड किया जाएगा विद रियल कस्टमर्स, जहां पर अपने फिनटेक सॉल्यूशंस को ये सारी एंटिटीज टेस्ट कर सकेंगी। अब जो लोग इसमें शामिल होंगे उनके लिए प्रोटेक्शन और रिस्क मिटिगेशन भी प्रोवाइड किया जाएगा। ये regulatory sandbox GIFT City Gandhinagar में स्थित IFSC में ऑपरेट होगा और इसके अंतर्गत वेरियस एप्लीकेशंस को असेस किया जाएगा with a limited purpose of testing. सवाल बनता है कि ये रेगुलेटरी सैंडबॉक्स क्या होता है। तो देखिए, फाइनेंशियल सेक्टर में जो भी रेगुलेटर्स हैं उनको स्मॉल स्केल पे लाइव टेस्टिंग करने की अथॉरिटी दी जाती है और ऐसी परमिशन ये रेगुलेटर्स प्राइवेट फर्म्स को दे सकते हैं under the supervision of the regulator. बात करें International Financial Services Centres Authority की, तो ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है under the Department of Economic Affairs in Ministry of Finance. और देखिए, स्टैट्यूटरी मतलब कि पार्लियामेंट के एक एक्ट के अंतर्गत इसको एस्टैब्लिश किया गया है for regulating financial products and services located within International Financial Services Centres. इस अथॉरिटी के पास आरबीआई, सेबी, आईआरडीए और पीएफआरडीए की जो भी पावर्स हैं उनको एक्सरसाइज करने के लिए एम्पावर किया गया है। इसका हेडक्वार्टर गांधीनगर गुजरात में स्थित है। अब देखिए, जो IFSCA के मेंबर्स हैं वो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा अपॉइंट किए जाते हैं और इसमें एक चेयरपर्सन के अलावा इन सारी संस्थाओं के एक एक मेंबर होते हैं। अब देखिए, आरबीआई का फुल फॉर्म आप जानते ही हैं, Reserve Bank of India. SEBI stands for Security Exchange Board of India. IRDAI मतलब Insurance Regulatory and Development Authority of India. यहां पर आप पीएफआरडीए का फुल फॉर्म जान लीजिए, Pension Fund Regulatory and Development Authority. इसके अलावा मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस से भी दो मेंबर्स भेजे जाते हैं और एक सिलेक्शन कमेटी बनती है जो कि टू एडिशनल मेंबर्स अपॉइंट कर सकती है। इन सारे मेंबर्स का जो टेन्योर है वो तीन साल का होता है। हाउएवर इनको रीअपॉइंट भी किया जा सकता है। अब अभी तक हमने बात की अथॉरिटी की, अब IFSC के बारे में भी आप जान लीजिए। सबसे पहले तो आपको ये समझना होगा कि ये संस्था उन कस्टमर्स को केटर करती है जो कि हमारी भारतीय इकोनॉमी के बाहर के हैं।
ऐसे सेंटर्स फाइनेंस और फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स के फ्लो को डील करते हैं from across the borders. For example London, New York और सिंगापुर को हम ग्लोबल फाइनेंशियल सेंटर्स कह सकते हैं। इसके अलावा इसमें शंघाई और दुबई जैसे शहर भी आते हैं, जो कि आज के समय में एक ग्लोबल रोल प्ले कर रहे हैं। इसके अलावा वर्ल्ड बैंक के इकोनॉमिस्ट पर्सी मिस्त्री ने मुंबई में एक इंटरनेशनल फाइनेंशियल सेंटर बनाने की बात की थी इन द ईयर 2007, लेकिन 2008 में इकोनॉमिक क्राइसिस आ गया, जिसकी वजह से ये प्रोजेक्ट कुछ समय के लिए सस्पेंड हो गया था। भारत की बात करें तो जो हमारी गिफ्ट सिटी है, यानी कि Gujarat international finance tech city, इसको देश की पहली इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विस सेंटर के रूप में डेवलप किया गया है। तो ये था हमारा एनालिसिस 26 अक्टूबर के Polity News Analysis का। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो का पीडीएफ आपको हमारे Telegram Channel पर मिल जाएगा। और हाँ, please don't forget to like, share and subscribe. Thank you. जय हिंद।